हेलो एवरीवन, मेरा नाम अभिषेक है और आज मैं एक बहुत ही छोटी सी क्लिप देखूंगा Vivek Agnihotri जी की, जिसमें वो शायद चार्वाक Podcast पे गए हैं और जिसमें वो बता रहे हैं कि कैसे Bollywood Stereotypes क्रिएट करता है। और ये बहुत छोटी क्लिप है लेकिन इम्पोर्टेंट क्यों है। और Vivek Agnihotri जी वो हैं जिन्होंने the Kashmir files film direct की थी। इससे पहले Buddha in a traffic jam भी इन्होंने फिल्म बनाई थी, जिसको कि बाकी काफ़ी लोगों ने नहीं देखा, जो कि एक I think जो कश्मीर फाइल्स है उससे भी बड़े लेवल के इशू को डील कर रही थी। बट क्योंकि वो एकेडमिया में जो प्रॉब्लम है, जो कि सीप इन होके फिर हमारी पूरी सोसाइटी में एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम क्रिएट कर देती है, माओवाद और उससे रिलेटेड और you know like extreme left leftism से रिलेटेड, बट क्योंकि लोग उत-, इतना एकेडमिकली उस चीज़ के बारे में साउंड नहीं है और उसके इफ़ेक्ट्स को डायरेक्टली देख नहीं पाते, जैसा कि जबकि वो हो रहे होते हैं सोसाइटी में, क्योंकि you know वो डेकेड्स लेते हैं अपना असर शो करने में, और उसके जो नेगेटिव इफ़ेक्ट्स हैं उसको भी लोग इसलिए नहीं देख पाते क्योंकि लोग इतना अवेयर नहीं है कि जहाँ जहाँ वो चीज़ों ने कब्ज़ा किया वहाँ वहाँ उन चीज़ों के क्या असर रहे। तो शायद इसलिए वो प्रोजेक्ट इतना सफल नहीं हुआ। लेकिन द कश्मीर फाइल्स क्योंकि वो डायरेक्टली लोगों के सामने का एक पर्टिकुलर इंडिविजुअल इंसिडेंट था, इसलिए उसने I think उनको एक बड़ा ग्राउंड ट्रैक्शन दिया है, जिसकी वजह से लोग उन्हें अब एक बड़े लेवल पे जानते हैं। तो एनीवे, इन्होंने इस, इस क्लिप में बताया है, अ, ये कुशल मेहरा का एक Podcast है, द Charvaka Podcast, इस पे वो आए थे। इस पे उन्होंने बताया कि कैसे Bollywood एक ख़ास तरीके से चीज़ों को क्रिएट करता है और वो Stereotypes को क्रिएट करता है, और स्टीरियोटाइप क्रिएट करना क्यों प्रॉब्लमेटिक है अगर ये ऑलरेडी ऑब्वियस नहीं है, तो हम भी थोड़ा डिस्कस करेंगे इस क्लिप के बाद। तो पहले हम क्लिप देख लेते हैं और फिर बात करेंगे इसके बारे में।
लक्ष्य की जो हीरोइन है, जो जर्नलिस्ट है, वो बरखा दत्त पे बेस्ड है। लेकिन जो वॉर रिपोर्टिंग India की जितनी भी है वो कौन लोग करते हैं जिनको तीस हजार चालीस हजार रुपए मिलते हैं, वो तेलुगु बोलते हैं, वो Hindi में लिखते हैं,
ऋतिक रोशन की एक मूवी आई थी लक्ष्य, जो कि कारगिल वॉर हीरो समथिंग बत्रा, मुझे अभी विक्रम बत्रा, उनके ऊपर बेस्ड है, uh, अगर मैं गलत नहीं हूँ तो। You know I am just going, you know I am speaking off of cuff, off of cuff here, क्योंकि मुझे, पर जहाँ तक मुझे लगता है मैं ठीक हूँ, कार-, कारगिल वॉर हीरो थे विक्रम बत्रा, उनकी लाइफ पे मूवी बनी थी। उसमें प्रीति जिंटा जो एक्ट्रेस हैं, जिन्होंने बरखा दत्त से इंस्पायर्ड रोल I guess किया था, ये उसकी बात कर रहे हैं कि कैसे ये उस शेप में रिप्रेजेंट करते हैं वॉर रिपोर्टर्स को, अ, जबकि वॉर रिपोर्टर्स एक आम तेलुगु बोलने वाला या एक Hindi बोलने वाला या कोई भी रीजनल लैंग्वेज बोलने वाला इंसान भी, या फिर Hindi भी बोल रहा है तो उसके Hindi में भी एक्सेंट होगा जहाँ से वो बिलोंग करता है उस जगह का, ऐसा इंसान भी हो सकता है।
बंगाली में लिखते हैं, छोटे घरों में रहते हैं, मिडिल क्लास जर्नलिस्ट हैं। भाई जर्नलिज्म India का इतना बड़ा है यार, इतना न्यूज़पेपर्स लैंग्वेजेस में। इन लोगों ने जो टीवी में जो एंकर्स देखते हैं, जो टेलीप्रॉम्प्टर पढ़ के बोलते हैं, उनको जर्नलिस्ट बना दिया। They are not bloody journalist, they are news readers. तो प्रॉब्लम ये है कि इन, इन, क्योंकि उनकी दोस्ती है, वो लोग जब बम्बई आते हैं इनके साथ बैठते हैं या अपने चार्टर्ड प्लेन में सारे जर्नलिस्ट को घुमाने ले जाते हैं, तो इन, इनकी knowledge about journalism is that much. They have trivialized और कैरिकेचराइज्ड एवरी सिंगल कैरेक्टर, जिनको हम आइकॉनिक कैरेक्टर्स बोलते हैं, स्टीरियोटाइप कैरेक्टर्स बोलते हैं, चाहे वो विलेन हो, चाहे वो साइड किक हो, चाहे कॉमेडियन हो, चाहे जर्नलिस्ट हैं, police inspectors, that's what they have done.
Okay, तो ये बस यही क्लिप थी, इतनी छोटी सी ही क्लिप थी, बट क्योंकि इस क्लिप में जो टॉपिक इन्होंने उठाया ना वो बहुत इम्पोर्टेंट है। देखो, इन्होंने बताया कि Bollywood एक ख़ास तरीके से समाज में जो लोग हैं उनको कैरिकेचराइज करता है। You know, इन्होंने ट्रिवियलाइज वर्ड भी यूज़ किया क्योंकि यह ट्रिवियलाइज भी वो करता है। I agree with that too. इसका मैं एग्जाम्पल आपको दे देता हूँ। घर में जो नौकर होगा उसका नाम होगा रामू काका, ठीक है, और वो एक खास तरीके के एक्सेंट में बोलता होगा जिसका मतलब वो यूपी या बिहार से है, ठीक है। जो लेबर होगा वो भी वही होगा। तो ये हो गया वहाँ के लोगों का कैरेक्टराइजेशन। इसके अलावा जब कोई बनिया अगर कैरेक्टर है तो वो लालची होगा, स्टिंजी होगा, ईविल, ईविलिश माइंड का होगा। ये नहीं कि हो सकता है पैसे सेव करने का उसको, हो सकता है कि वो एक अच्छे, अच्छे माइंडसेट से आ रहा हो उस चीज़ पे, नहीं, एक नेगेटिव माइंडसेट से आएगा। You know, आ, कोई अगर ब्राह्मण होगा तो वो नर्डी टाइप होगा। अगर आप लोगों ने तेरे नाम देखी है तो उसमें जो जिस बंदे ने पंडित का रोल किया था, पंडित आप सुन के आ, कई बार आप देखते होंगे कि आ, कोई मूवी होती है उसमें शादी का कोई सीन होता है, ए पंडित भाग जा रही है, ऐसे ऐसे करके बोलते हैं वो। एक एग्जाम्पल दे रहा हूँ। और ऐसे ही बाकी सारे लोग भी, you know, जब इवन उनको मान लीजिए, चलो आप कह सकते हो कि मैं you know खास कास्ट्स वगैरह के बेस पे बोल रहा हूँ, नहीं, किसी रीजन, रीजन से भी किसी को रिप्रेजेंट करना होता है, किसी स्टेट से, साउथ के स्टेट से किसी को दिखाना होता है, उनको एक खास तरीके में दिखाएंगे। You know, हर लोगों की स्टीरियोटाइपिंग जाति के लेवल पे, रीजन के लेवल पे, हर you know background के लेवल पे। इससे होता ये, हम क्या करने की कोशिश कर रहे हैं जब से देश आज़ाद हुआ है, डिफरेंट तरीक़ों से जो भारत का जो संविधान है या कॉन्स्टिट्यूशन, वो ऐसे प्रावधान ला रहा है जिसमें से रिजर्वेशन वगैरह, जिससे हालांकि मैं बेसिक लेवल पे अग्री नहीं करता, लेकिन चलो एटलीस्ट कुछ तो उससे शायद हेल्प हो, ऐसी उम्मीद कर सकते हैं, क्योंकि इतने लोग अगर ऐसा सोचते हैं तो शायद उसमें कुछ विजडम होगी। हम कोशिश कर रहे हैं कि जातियों के आधार पे जो डिवाइड है वो कम हो, बैकग्राउंड के आधार पर जो डिवाइड है वो कम हो। लेकिन जब आप मूवीज़ में जो कि एक्चुअल में पॉपुलर Culture को बिल्ड करते हैं, उसमें जब आप इस चीज़ को कंटिन्यू करोगे, हर एक पर्टिकुलर बैकग्राउंड से आने वाले, एक जाति से आने वाले व्यक्ति को एक खास तरीके के नेचर में शो करोगे, तो वही एक्सपेक्टेशन बन जाएगी। लोगों की एक्सपेक्टेशन ही वो बन जाएगी। कोई जाट है तो वो बेवकूफ़ ही होगा, अनपढ़ ही होगा, ऐसा ज़रूरी थोड़ी है। जाट लोगों ने चेस ओलंपियाड नहीं जीते या जाट लोगों ने कोई और इस तरीके के काम नहीं किए जिसमें इंटेलिजेंस की ज़रूरत होती है। तो you know same with like Sikh people. तो ये जो स्टीरियोटाइप करना है Bollywood का, ये मैं एक्चुअली अक्सर सोचता था कि यार हमारी कंट्री में लोग ना एक्चुअली बड़े ओपनली थोड़े से you know racist word सही नहीं है बट प्रिज्यूडिस्ड होते हैं। You know अगर आप किसी भी दूसरे देश में जाएंगे, स्पेशली West में जाएंगे, तो आप किसी को अगर काला बोल के <laughs> सिर्फ you know like एक नेगेटिव टर्म में यूज़ करोगे कि वो काला है, तो आपको बहुत बुरी नज़र से देखा जाएगा उसकी वजह से, या किसी भी फिजिकल एस्पेक्ट पे या उसके बैकग्राउंड पे कमेंट करोगे तो आपको अच्छा नहीं समझा जाएगा उस चीज़ के लिए। India में Bollywood एक्टिवली उस चीज़ को प्रमोट करता है। अभी बहुत रिसेंटली अब थोड़ा सा you know like L G B T friendly हो गए हैं, क्योंकि West से भी तो इनको इन्फ्लुएंस होना ही है ना, जो भी वो कर रहे हैं वही करना है उनके पीछे लग के, वरना अदरवाइज जो ये उस कम्युनिटी के लोग थे उनको भी एक खास तरीके से पोर्ट्रे करते थे नेगेटिवली। तो Bollywood का जो इन्फ्लुएंस है एक आम बंदे की सोच पे, उसका जो नेगेटिव इफेक्ट सोसाइटी पे पड़ा है, इस चीज़ को एक्चुअली एनालाइज करने की बहुत ज़रूरत है। और एक और मैं आपको रीज़न बताता हूँ ऐसा ये करते क्यों क्यों हो सकते हैं। और मैं ये रीज़न ये नहीं बोल रहा कि ये ईविल है इसलिए ऐसा करते होंगे। मुझे रीज़न इसका ये लगता है कि देखो, जब आपको इन डेप्थ किसी कैरेक्टर को लिखना होता है ना, तो उसमें मेहनत लगती है, उसको शूट करने में मेहनत लगेगी आपको, you know like पहले तो आपको उस बंद कैरेक्टर को लिखना पड़ेगा, फिर उसके डायलॉग्स को लिखना पड़ेगा, फिर स्टोरी में उस पूरी चीज़ सिचुएशन को फिट इन करना पड़ेगा। Bollywood की मूवीज़ की क्वालिटी घटिया होती क्यों है? उसका एक बहुत बड़ा रीज़न है शैलो कैरेक्टर्स। कैरेक्टर्स की कोई डेप्थ ही नहीं होती। एक खास तरीके का ग्लैमर दिखाना है, एक खास तरीके का एक्शन दिखाना है, एक खास तरीके का हीरो वाला स्टाइल दिखाना है, ताकि लोग ओ पागल हो जाए, लाखों की भीड़ लग जाए जो ये हीरो का जो कैरेक्टर प्ले करते हैं, क्योंकि उनको शायद असली में लगता है कि वो हीरो है, वो वैसा ही है जैसा वो फिल्म में दिखा रहे हैं। एक you know like more than you know like super human वाली इमेज। एक जो आम इंसान होता है, एक इंसान है, अगर वो किसी बैकग्राउंड से है, हो सकता है वो पढ़ने में बहुत अच्छा हो, लेकिन वो हो सकता है मार्शल आर्ट्स में भी बहुत अच्छा हो एट the same time. ज़रूरी थोड़ी अगर वो पढ़ने में अच्छा है तो उसको मार्शल आर्ट में वो कुछ नहीं कर सकता, लड़, लड़ने की उसके अंदर क्या कैपेसिटी है नहीं बिल्कुल भी, या वो बिल्कुल ही you know like या तो लीन ही होगा बिल्कुल, उसकी बॉडी में मसल का कोई नाम ही निशान नहीं होगा, क्योंकि वो पढ़ाई में ध्यान दे रहा है, उसको चश्मा ही चढ़ा हुआ है। तो कैरेक्टर लिखने में, डीप कैरेक्टर के को डीपली लिखने में, उसकी डिफरेंट आर्क्स को एक्सप्लोर करने में मेहनत लगती है, टाइम लगता है, क्राफ्ट लगता है, उसको फिर पर्दे पे डालने में और ज़्यादा मेहनत और क्राफ्ट और पैसे लगते हैं, बट उससे एक बहुत ही सुपीरियर क्वालिटी का प्रोडक्ट सिनेमा निकल के आता है। लेकिन इन आ, हमारे जो, मैं अक्सर यही मेरा होता है कि इनको बेसिकली इन्होंने इस आर्ट एंड इस आर्ट को, इस क्राफ्ट को मनी मेकिंग के हिसाब से यूज़ कर, करना शुरू कर दिया है। जैसे आप अक्सर देखते होंगे बिल्डर्स के बारे में सुनते होंगे, बिल्डर घटिया क्वालिटी के घर बनाते हैं और you know buildings बनाते हैं और उनको जल्दी जल्दी बेचने के चक्कर में होते हैं ताकि पैसे बस कमाए जा सके। ये वही चीज़ कर रहे हैं आर्ट के साथ बेसिकली। तो ये चीज़ मैं हाईलाइट करना चाहता था, मैंने देखा और ये एक्चुअली बहुत छोटी क्लिप होने के बावजूद भी इसने मुझे you know like मेरे उस वाले सेंटिमेंट को टिक किया, इसलिए मैंने सोचा इस पर बात करनी चाहिए। तो होपफुली कुछ काम की बात हुई होगी। देखने के लिए thank you.